Hello बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल TAIYARI JEET में। आज हम देखने वाले हैं अर्द्धवार्षिक मूल्यांकन परीक्षा 2023-24 कक्षा यहाँ पर सात के विषय गणित का हल देखने वाले हैं इस वीडियो में। तो आप यहाँ पर संपूर्ण पेपर का हल देखेंगे। समय अवधि आपको दी जाएगी यहाँ पर ढाई घंटे या तीन घंटे और यहाँ पर पूर्णांक आपका होने वाला पचास नंबर का। तो यहाँ पर ये देखिए, आपको पहले दिए गए हैं सही विकल्प चुनना है। तो आइए इनको देखते हैं पहले क्या दिया गया है। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन हमारा दिया गया है, इसको पढ़ लेते हैं सही विकल्प में। दो परिमेय संख्याओं के मानक रूप समान हो तो दोनों परिमेय संख्याएँ होंगी। जब दोनों परिमेय संख्याओं के मानक रूप समान होते हैं तो परिमेय संख्याएँ भी कैसी होती हैं? समान। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया गया है दूसरा, किसी त्रिभुज के दो अंतः सम्मुख कोणों की माप साठ डिग्री और अस्सी डिग्री दी गई है तो उसके बाह्य कोण का माप क्या होगा? ऑप्शन है 120, 100, 140 या फिर 90। तो आपको एक सूत्र याद होगा, बाह्य कोण बराबर होता है दो अंतः सम्मुख कोणों का योगफल। तो बाह्य कोण ये लिखा है, इसके बराबर सूत्र होता है, ये दोनों कोण जो दिए गए हैं उनको जोड़ देते हैं। जोड़ने के बाद कितना आएगा आपका? 140। तो ये आपका सूत्र होता है कि बाह्य कोण बराबर दो सम्मुख अंतः कोणों का योग। तो ये आपका सूत्र आपको याद होगा, तो याद होगा तो आपका आंसर आ जाएगा 140, ऑप्शन नंबर यहाँ पर तीसरा हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दिया है, भिन्न अंश बटे हर, बटे के ऊपर की जो राशि होती है उसे हम अंश कहते हैं, तो नीचे की राशि को क्या कहेंगे? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा हर। क्या कहेंगे? हर, नीचे की राशि को हर कहते हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, तो ये रहा अगला प्रश्न हमारा। तो इसमें क्या दिया गया है देखिए, सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या कौन सी है? पाँच, दस, तीन या फिर एक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एक। प्राकृतिक संख्या हमारी एक से स्टार्ट होती हैं और कहाँ तक जाती हैं? अनंत तक जाती हैं। तो यहाँ पर एक से स्टार्ट होगी तो सबसे छोटी हमारी क्या होगी? एक। इसके बाद दिया है अगला, यदि किसी वस्तु की कीमत आठ हज़ार रुपये है और उस पर दस प्रतिशत की छूट दी जाती है, यहाँ पर दस प्रतिशत की छूट दी जाती है तो उसे तो हमें कितना भुगतान करना पड़ेगा? तो देखिए यहाँ पर ऑप्शन दिए हैं बहत्तर सौ, या फिर यहाँ पर दिया गया आपका चौरासी हज़ार, अठासी सौ या फिर छियासठ सौ। तो इसको किस प्रकार से करेंगे? आठ हज़ार रुपये थे, आठ हज़ार पर आपको यहाँ पर कितने की छूट दी जा रही है? दस परसेंट। तो आप जितना भी छूट दी जाती है टोटल होता है परसेंटेज हमारा सौ, सौ में से दस परसेंट छूट करेंगे तो कितना बचेगा? नब्बे। प्रतिशत का चिन्ह हटेगा तो बटे में आ जाएँगे आपके सौ, दो जीरो से काट देंगे आप दो जीरो। तो इस प्रकार से आपका जोड़ा होगा नौ का और आठ का तो आएगा आठ नौ बहत्तर और दो जीरो। तो ऑप्शन नंबर किसमें दिख रहा है ये बहत्तर सौ आपका? तो ऑप्शन नंबर पहले में।
इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया है, सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या, तो ये आपको पता ही है एक है। इसके बाद अगला प्रश्न देखेंगे, तो ये रहा अगला क्वेश्चन, दो उचित भिन्नों का गुणनफल गुणा किए प्रत्येक भिन्न हो सकता है। तो ये क्वेश्चन यहाँ पर गलत प्रिंट हुआ है, तो इसका आंसर हम कुछ नहीं देंगे। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया है, एक किरण का केवल एक अंत होता है, तो एक अंत क्या होता है? बिंदु होता है, एक अंत बिंदु होता है, तो ये ध्यान रखेंगे आप। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया गया है, इसको देखेंगे तो क्या दिया है देखिए, तीन भुजाओं से मिलकर बनी एक बंद सरल आकृति क्या कहलाती है? तो ऑप्शन दिए गए हैं त्रिभुज, भुजाएं, कोण या माप। तो इस प्रकार से तीन भुजाएं यदि हम बनाकर ऐसी कर दें बंद आकृति, तो इसे क्या कहते हैं? इसे हम त्रिभुज कहते हैं। तो ये सही हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर पहला। अगला सूत्र दिया गया है, मिश्र धन बराबर मूलधन प्लस ब्याज। तो ब्याज को हम क्या कहते हैं? टी ए, यहाँ पर एम आई, सी आई या फिर एस आई. तो आपको पता होगा यहाँ पर एक सूत्र होता है, ए बराबर हम लगाते हैं पी प्लस एस आई, यानी मूलधन प्लस ब्याज। तो ये मिश्र धन का सूत्र होता है, तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा हमारा चौथा। इसके बाद अगला क्वेश्चन दिया है, इसको भी देख लीजिए बच्चों क्या दिखा है। तो ये दूसरा क्वेश्चन दिया गया है, त्रिभुज यहाँ पर ए बी सी एक त्रिभुज है जिसका कोण सी एक समकोण है। यदि ए बी बराबर आपका 25 सेंटीमीटर तथा बी सी बराबर आपका दिया है 7 सेंटीमीटर, यहाँ पर ए सी 7 सेंटीमीटर है, तो बी सी ज्ञात कीजिए। तो देखिए चित्र किस प्रकार से बनाएंगे, समकोण का बनता है इस प्रकार से एल। अब यहाँ पर उन्होंने कहा सी समकोण है, तो यहाँ पर बनाएंगे हम सी। अब ए कहीं भी बना लीजिए आप, ऊपर बना लेंगे हम ए, और यहाँ पर बना लेंगे बी, और ये हो जाएगा हमारा सी। अब मान दिए गए हैं देखिए, तो यहाँ पर ए बी बराबर कितना दिया है 25, तो ये हो जाएगा हमारा 25। और यहाँ पर ये ए सी बराबर कितना दिया गया है 7, तो यहाँ पर ये ए सी हो जाएगा 7। अब ये हमें ज्ञात करनी है, तो एक्स मान लेंगे। अब हमें सूत्र याद होना चाहिए, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। तो इस प्रकार से हम सूत्र लगा देंगे यहाँ पर, तो ये हो जाए प्रकार से आप इसे हल करेंगे तो ये हो जाएगा देखना 7 का वर्ग प्लस एक्स स्क्वायर का वर्ग बराबर में आपका 25 का वर्ग। 7 का वर्ग होता है उनचास, एक्स स्क्वायर का वही 25 का होता है 625। अब इसको ये यहाँ पर उनचास प्लस के उस साइड जाएंगे तो माइनस के हो जाएंगे, तो ये 625 में से आपको उनचास घटा लेना है। कितना घटा लेना है? उनचास। तो घटा लीजिए, घटाने के बाद आप घटाएंगे तो यहाँ पर 15 में से यहाँ पर 9 घटाएंगे तो आपके आएंगे 6। यहाँ पर इस प्रकार से घटा लीजिएगा और फिर इसका वर्गमूल निकाल लीजिएगा, तो जो आपका आंसर आएगा वही आपका उत्तर होगा।
इस प्रकार से इसे करना है आपको। इसके बाद आपका ये अथवा में दिया गया है, इसको देख लीजिए। एक कंप्यूटर प्रयोगशाला में छः विद्यार्थियों के लिए तीन कंप्यूटर होने चाहिए। ज्ञात कीजिए कि चौबीस विद्यार्थियों के लिए कितने कंप्यूटरों की आवश्यकता होगी। तो आपको पता होना चाहिए छः के लिए कितने चाहिए, तीन, यानी आधे। तो चौबीस के लिए भी कितने चाहिए, आधे, तो इसके आधे हो जाएँगे कितने, बारह। तो इस प्रकार से ये अच्छे से कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद यदि इसका सोल्यूशन चाहिए तो आप comment में जाकर comment कर दीजिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन हमारा तीसरा दिया गया है। एक नगर की जनसंख्या पच्चीस हज़ार थी, घटकर हमारी चौबीस हज़ार पाँच सौ बची है, तो कितने प्रतिशत संख्या घट गई है, तो यहाँ पर ये लिखना है। तो देखिए किस प्रकार से करेंगे। तो पहले कितनी थी, तो यहाँ पर लिखेंगे पहले थी हमारी पहली संख्या, तो यहाँ पर लिखेंगे पहली, पहले की जनसंख्या कितनी थी, पच्चीस हज़ार, और फिर घटकर बची, घटने के बाद, घटने के बाद हमारी हो चुकी है चौबीस हज़ार पाँच सौ। तो कितनी घटी, घटी हुई संख्या, तो घटी हुई संख्या कितना अंतर आया इसमें, पाँच सौ का। तो बस अब लिखाना है हमें घटने का प्रतिशत। तो यहाँ पर जो संख्या घटी हुई है पाँच सौ से लिखेंगे ऊपर, और जो टोटल थी उसे लिखेंगे हम नीचे, ठीक है। तो कितनी घटी यहाँ पर, कितने में से घटी, तो पच्चीस हज़ार में से, तो इसे लिखेंगे पच्चीस हज़ार को, और प्रतिशत निकालना है तो कितने गुणा, सौ का। इस प्रकार से हम इसे काट लेंगे। तो देखिए एक यहाँ पर जीरो काटेंगे तो इनको काटते हैं, तो एक जीरो, दो जीरो और तीन जीरो, तो ये कट गया। और पच्चीस से काट देंगे पचास को तो दो बार में कट जाएगा, तो ये आ जाएगा दो परसेंट। तो इस प्रकार से आपको इसे हल करना है। इसके बाद हमारा अगला क्वेश्चन दिया गया है चौथा, बारह को भाग देना है आपको, बारह भागे तीन बटा चार, तो इसके बटे में कुछ नहीं तो एक मानेंगे। इसके बाद अब ये बारह नहीं की तरह रहेगा आपका, ये पलट जाएँगी संख्या, तो बारह बटे एक, बारह बटे एक और इसका हो जाएगा चार ऊपर और तीन नीचे, इस प्रकार से हो जाएगा। तो चार का गुणा कर देंगे यहाँ पर बारह में, तो बारह चौक हो जाएगा अड़तालीस, और नीचे का नीचे कर देंगे तो तीन एकम तीन, अब तीन से भाग दे दीजिए तो सोलह आ जाएगा आंसर इसमें। इसके बाद ये सवाल आपका जो दिया गया है यहाँ पर, तो इसको अच्छे से देख लीजिए क्या लिखा है। तो यहाँ पर ये देखिए, यहाँ पर ये दशमलव लगा है जीरो दशमलव उन्नीस और यहाँ पर लिखा है दो दशमलव तीन। इसका मान याद करेंगे तो किस प्रकार से, इस प्रकार से जोड़ना है। देखिए इसको यहाँ पर जोड़ना है इस प्रकार से, तो यहाँ पर लिखा है ये, इसके बाद कुछ नहीं लिखा है तो जीरो इस प्रकार से जोड़ दीजिए, तो नाइन फोर और ये आप जानते ही होंगे, तो ये आंसर आ जाएगा इस वाले सवाल का अथवा का। इसके बाद ये दिया है हमारा पांचवा सवाल, अनुपात ज्ञात करना है। तो यहाँ पर ये पाँच रुपये हैं और ये पचास पैसे हैं, तो आपको पता है एक रुपये में कितने पैसे होते हैं, सौ। तो यहाँ पर पाँच रुपये में कितने होंगे आपके, पाँच रुपये में होंगे आपके पाँच सौ पैसे। तो अनुपात निकालना है, तो यहाँ पर अनुपात बराबर लिखेंगे आप, अनुपात।
तो अनुपात बराबर करेंगे तो पाँच सौ अनुपात ये दिए गए हैं पचास, तो अब काट देंगे, पचास से कट जाएगा पचास, तो एक बार में कटेगा, यहाँ पर बचेंगे दस और यहाँ पर एक का एक, तो यहाँ पर आ जाएगा दस अनुपात एक। ये आंसर हो जाएगा हमारा पाँचवें सवाल का। इसके बाद अगला क्वेश्चन देख लीजिए, ये छठवां क्वेश्चन दिया गया है, ये इसका गुणा करना है। तो देखिए किस प्रकार से करेंगे, ये लिखा है नौ बटे दो गुणा का चिन्ह और यहाँ पर लिखा हुआ है माइनस के सात बटे चार, तो ऊपर का ऊपर गुणा होगा तो नौ सात तिरसठ हो जाएंगे, नीचे का नीचे होगा तो चार दूनी आठ हो जाएंगे, और ये हमारा उत्तर हो जाएगा इसका। तो इस प्रकार से आपको सभी सवाल कर लेने हैं, जो नहीं आएगा तो आप यहाँ पर comment कर दीजिएगा तो इसका उत्तर आपको मिल जाएगा। एक दुकानदार ने एक कुर्सी इतने रुपए में खरीदी, यानी तीन सौ पचहत्तर में, और चार सौ रुपये में बेच दी, तो लाभ का प्रतिशत ज्ञात करना है। तो लाभ प्रतिशत आप ज्ञात कर सकते हैं, कितने ज़्यादा की बेची उसने, यहाँ पर पच्चीस रुपये ज़्यादा, कितने पर बेची उसने, तीन सौ पचहत्तर पर लिया ये लाभ, तो यहाँ पर प्रतिशत निकालने के लिए सौ का गुणा, इस प्रकार से करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। अगला प्रश्न देखते हैं, तो ये रखा सातवां प्रश्न। अब आप प्रश्न देखते चलिए, तो ये रहा हमारा प्रश्न नंबर अगला। संपूर्ण राशि ज्ञात कीजिए, इसका पाँच प्रतिशत छः सौ है, तो संपूर्ण राशि हम मानेंगे एक्स, इसका कितने प्रतिशत, पाँच परसेंट, कितना है छः सौ, इस प्रकार से। तो यहाँ पर एक्स, यहाँ पर प्रतिशत का चिन्ह हटेगा, ये वाला प्रतिशत का चिन्ह हटेगा, तो बटे में कितने आ जाएंगे सौ, और ये गुणा की संख्या यहाँ पर, ये बटे की संख्या है सौ, तो ये यहाँ पर गुणा पहुँच जाएगी छः सौ की, तो इस प्रकार से हो जाएगा एक्स बराबर छः सौ गुणित सौ और बटे में आ जाएगा आपका पाँच, पाँच से काट देंगे आप तो यहाँ पर कटेगा पाँच एकम पाँच और पाँच दूनी दस, ठीक है, तो ये काट जाएगा और कितने जीरो बचेंगे, तीन जीरो, एक दो जी यहाँ पर, तो यहाँ पर आ जाएगा बारह हज़ार। अच्छे से कर लीजिएगा, आपको आते होंगे। इसके बाद ऐसा कोण ज्ञात कीजिए जिसके पूरा कोण समान हो, तो यहाँ पर ये देखिए, तो ये पैंतालीस पैंतालीस के हो जाएंगे आपके दोनों कोण। इसके बाद ये दिया गया है आठवां प्रश्न, एक कार एक लीटर में सोलह किलोमीटर दौड़ती है, तो यहाँ पर दो सही तीन बटे चार लीटर में कितनी दूर दौड़ेगी, तो यहाँ पर ये बताना है। इसके बाद ये क्वेश्चन आप देखते चलिए, सभी लिख लीजिए अच्छे से, ये हमारा इसका अथवा है। इसके बाद ये आपका नौवां क्वेश्चन दिया गया है। इसके बाद ये आपके अथवा दिए गए हैं, तो अच्छे से इनको पढ़ते चलिएगा।
सभी प्रश्नों को देख लीजिए। इसके जो अगला वीडियो आएगा उसमें आपको इसका हल बता दिया जाएगा। ये दसवां प्रश्न दिया गया है, तो देखिए अच्छे से। इसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं ग्यारहवां, तो ये दिया गया है ग्यारह है क्वेश्चन नंबर, तो इसको देख लीजिए। ये आपको रचना करनी है। इसके बाद ये बारहवां क्वेश्चन दिया गया है आपका, इसको देख लीजिए। ये तेरहवां क्वेश्चन है आपका। इसके बाद ये अथवा का है इसका, तेरहवें के अथवा। तो यहाँ पर ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था तेरहवां, तो इनको अच्छे से आप कंप्लीट कर लीजिएगा। यदि कोई डाउट आता है तो आप comment में जाकर comment कर दीजिएगा, तो आपको इसी चैनल पर इसका सोल्यूशन भी मिल जाएगा। तो।